नमस्कार दोस्तों हमारे शैनल हेल्ग स्ट्रिक्स औंटिक्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है यू तो प्रेगनेंसी के दौरन गर्भवती महिलाओं को काम काच करने से कोई भी परहेज नहीं करना चाहिए लेकिन इस बात का ध्यान जरूर रखना चाहिए कि गर्भवती महिला को घर के नॉर्मल या फिर हलके फुलके कारे करने चाहिए बहुत जादा भारी भर कम वाले काम गर्भवती महिलाओं को बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए दोस्तों ये बात ध्यान रखें कि आप प्रेगनेंट हैं आपको कोई बिमारी नहीं हुए है तो इसलिए आप घर के काम अगर करेंगी तो इससे आप और भी जादा अपने आपको चिस्त दुरूस्त पाएंगी तो दोस्तों आज बात करेंगी कि क्या प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिलाओं बैट कर कपड़े धो सकती है या नहीं तो इस बारे में मैं आज आपको बताऊंगी और किन-किन गर्वती महिलाओं को ये कारिया नहीं करना चाहिए, इस तरीके के कारियों को नहीं करना है, ये जानकारी भी मैं आज आपको इस वीडियो में आगे दूँगी, तो मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा, एंड वीडियो को भी ना इसकिप किये दोस्तों जैसे कि गर्भावस्ता एक बहुत ज्यादा नाजुद दौर होता है लेकिन दोस्तों कुछ गर्भवती महहिलाओं की Praína कुछ भूप इस धौरां की splications की सिकार हो जाती है और कुछ गर्भवती महहिलाओं को यहां तक कि दॉक्टर बेडरेस्ट के लिए भी कह देते हैं दोस्तों सबसे पहले तो आपको बता देती हूँ कि जिन महिलाओं को प्लैसेंटर प्रीविया की समश्या होती है उन गर्वती महिलाओं को बैट कर कभी भी कपड़े नहीं धोने चाहिए क्योंकि ऐसा करने पर उनके गर्व में अधिक दबाव पड़ता है इसके अलावब दोस्तों प्रेगनेंसी के प्रथम तिमाही में जबकि महिलाओं बहुत ज़्यादा स्ट्रेंस्रिम होती है और गर्व में जो शिशू होता है वो बहुत ज़्यादा चोटा होता है और बहुत ज़्यादा लचीला होता है जिससे कि मिस्कैरज के चांसे बहुत ज़्यादा बन चाते हैं तो इसलिए आपको प्रेगनेंसी के प्रथम तिमाही में भी बैठ कर कपड़े नहीं दोने चाहिए या फिर ऐसा कोई भी हैवी कार्या नहीं करना चाहिए जिससे कि आपके गर्भ में जो भूण है उसे कोई भी खत्रा हो अब बात करते हैं कि गर्वती महिलाओं को बैठ कर कपड़े धोने चाहिए या नहीं तो दोस्तों जैसे कि घर के बहुत सारे काम गर्वती महिलाओं को करने होते हैं तो क्या गर्भवती महिलाएं बैट कर कपड़े धो सकती है या नहीं ये सवाल मुझे कमेट द्वारा पूछा गया है तो इसका जवाब है जी हाँ आप बैट कर कपड़े धो सकती हैं गर्भवस्ता के दोरान लेकिन आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि अगर आप बैट क बिल्कुल अपने आपको सहच महसूस करती हैं अगर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होती है बैठ कर कपड़े धोने में तो ही आप घर भावस्ता के दौरान बैठ कर कपड़े धोए प्रेग्डेंसी के दौरान आपका शरीर और आपके गर्भ में अगर शिशू पूरी तरीके स्वस्त है तो आप इन कामों को धीरे-धीरे कर सकती है लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपको बहुत ज्यादा जोर कपड़े धोते समय नहीं देना है अगर आपको ऐसा महसूस होता है कि बहुत ज्यादा दबाव आपके पेट में पढ़ रहा है या फिर आपको बहुत क्योंकि आपका शरीर है तो आप भी ज्यादा अच्छा अन्वाव कर सकती है कि आपकी गर्भ में इसका क्या प्रभाव पढ़ रहा होगा अगर आपको इस दोरन ऐसी कोई भी तकलीफ दिक्कत या फिर प्रेशर पढ़ रहा है तो आप तुरन उस काम को छोड़ दीजिए और अगर आपको कोई भी इस तरीके की दिक्कत नहीं हो रही है तो आप इस चीश का ध्यान जरूर रखे कि कपड़े धोते समय आपको अत्य दिक लंबे समय तक बैट कर कपड़ों को धोना नहीं चाहिए क्योंकि अधिक समय तक अगर आप शारीरिक परिश्रम करते हैं तो इससे आपकी बॉड़ी पर effect हो सकता है अपके पैरों में इसे सूजना सकती है आपके पेच में दर्ध की समश्या हो सकती है यहां तक कि आपके गोटनों में भी दर्ध हो सकता है इसके साथ ध्यान रखे कि आपको बहुत ज्याद आदिक heavy कपड़े नहीं धोने है जैसे कि चदर वगेरा नहीं धोने चाहिए, परदे वगेरा नहीं धोने चाहिए, या फिर जो भी गरम कपड़े हों, जो हैवी कपड़े होते हैं, उनको आपको नहीं धोना है, दोस्तों अगर आपको प्रेग्नेंशी के दौरान किसी भी तरीके की smell से allergy होती है, या फिर आपको detergent से किसी भी तरीके की allergy महसूस हो रही है, तो ये काम आप तुरन्त छोड़ दीजिए, क्योंकि इससे आपको infection भी हो सकता है, और अगर आपको इस दौरान इस तरीके का infection हो जाता है, तो आपको इसमें समय से पहले delivery होने का खत्रा बन जाता है, तो दोस्तों ये थी बूरी जैन वारे इस चैनल health tricks and tips को ज़रूर subscribe करिये, thanks for watching this video, बिलती हो next video में, till then stay happy and stay healthy